हलो और वेलकम दोस्तों मैं मिस्टर खान और आप देख रहे हैं डिज्टल वियर यूटूब चैनल तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसी को भी अनोन मैसेज कैसे करें यानि दोस्तों हिडन मैसेज कर सकते हैं एक तरीके से यानि कि आप किसी को भी कर सकते हैं किसी को मैसेज कर सकते हैं और वह भी मैसेज ऐसा होगा जहां पर ना तो आपकी आईडी दिखाई जाएगी और दूसरी चीज है कि वह जब भी बंदा ओपन करेगा तो सिंगल एक ही बार ओपन कर सकता है उसके बाद वह अपने आप डिस्ट्रॉइड हो जाएगा यानि कि खतम हो जाएगा वह मैसेज गाएब हो जाएगा तो दोस्तो आज किस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाले बहुत ही इंट्रिस्टिंग टॉपिक है तो दोस्तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि यह हम कैसे करेंगे यह मैसेज को किरियेट तो दोस्तो बन तो दोससों सबसे पहले हम अपनी website आपन कर लेते हैं यानि कि पहले हम ब्रावजर आपन लेते हैं अपनी laptop में और दोस्तों यह website आप laptop से अन करें या फिर आप अपनी mobile से या desktop से कहीं से भी इस website को आप open कर सकते हैं, अब मैं आपको बता दू इस website की कुछ qualities, यानि मैं आपको यहाँ पर दो website के बारे में बताने वाला हूँ, जहां से आप facebook, whatsapp, instagram, या फिर mail, कहीं पे बूल में message भेजोगे, और message भेजते ही उबंदा message पर किलिक करेगा, पढ़ेगा, पढ आरे website के link मैं आपने वीडियो के description में भी दे दिया हूँ, आप वहाँ से भी visit कर सकते हैं, या फिर direct google से search कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको simple क्या करना है, उपर वाली website पर किलिक कर देना है, किलिक करने के बाद देखेंगे, tmwsd. आपके सामने open हो गया है, अब यहाँ पर आप मैं तो for example ऐसे लिख दिया, I like you, और यहाँ पर आप चाहें तो उस message के लिए password भी लगा सकते हैं, अगर आपकी मर्जी हो तो, लेकिन मैं password यहाँ पर नहीं लगा रहा हूँ, without password आपको बता रहा हूँ, आपकी मर्जी लगा भी सकते हैं, यहाँ पर simple आपको करना है, save this message, इस पर आपको click कर लेना है, click करने के बाद देखेंगे, यह message का URL बन गया, जो message हमने type किया था, अब दोस्तों यहाँ पर आपको नाम type करना है, कि message का नाम क्या होना चाहिए, जो भी नाम type कर दो, जैसे मैं love type कर देता हूँ, देखेंगे, love मैंने type कर दिया, और यहाँ प कोई एक mail ID देता हूँ, for example, अपना ही देता हूँ, क्योंकि check कराऊंगा मैं आपको, कि यह mail कैसे हो रहा है, कैसे जा रहा है, तो मैंने यहाँ पर mail ID भी type कर दिया, उसके बाद आपको simple save this message पर click कर देना है, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि दोस्तों, इस website को द कि आप account भी यहाँ पर बना सकते हैं, free of cost account बनता है, कोई भी charges यहाँ पर नहीं लगती है, आपको, अब हम message को send करके दिखाता हूँ, यहाँ पर save this message पर click किये, और click करने के बाद देखेंगे, यह message send हो गया, अब दोस्तों message यहाँ पर send हो गया, अब हम चलते हैं, अपनी mail ID हमने यहाँ पर डाला है, mail ID को open कर लेते हैं, simple हमने mail ID को select कर लिया है, और यहाँ पर password डाल के login हो जाते हैं, तो देखें हैं कि हम यहाँ पर अपनी mail ID में login हो रहे हैं, login होने के बाद हमारे पास वो link मिल जाएगा, देखेंगे, आप यहाँ पर देख नहीं सकते हैं, tmwsd, यहाँ पर message आ गया है, और simple आपको इस message को open करना है, यहाँ पर आपको message को control C कर लेना है, और इसे आपको URL में paste कर लेना है, देखेंगे, मैं control C किया, और एक नया URL ले ले लेता हूं यह, और यहाँ पर मैं इसको enter दालना है, enter डालने का बाद देखेंगे कि यह message हमारे पास open हो रहा है, आप देख सकते हैं कि यह message open हो गया, यहाँ पर लिख रहा है, I like you, और उपर देखेंगे लिख रहा है, this message has been deleted, once you leave this page, it will no longer be as well, यानि कि दोस्तों, यहाँ पर यह website आपको बता रहा है, कि आप यह website पे visit किये हैं, यानि कि अभी आपने message पढ़ लिया है, अगर इस website से आप बाहर जाते हैं, यानि कि यहाँ से हटते हैं, तो आपका message by default delete हो जाएगा, अब मैं एक बार ट्राइ करके दिखाता हूं, मान ल नहीं, यानि दोस्तों, बहुत ही बढ़िया तरीका है, कि यानि कि आप किसी को भी message भेदो, आपकी मन की जो भी है, बड़ा साप निकाल लो, किसी को भी और ना तो आपका mail ID वहाँ पर आपका जा रहा है, और ना ही आपकी message को दोबारा पड़ पाएगा, तो यह तो था हम इस वेबसाइट को यहां से आप विजिट कर सकते हैं, और इसका link भी मैं अपनी वीडियो को description में दे दिया हूँ, तो simple हम इसे open कर लेते हैं, यहां पर आपको मिल जाता है Facebook या फिर WhatsApp पे भी message भेजने का बहुत बड़ा option, website हमारे सामने open हो गया, और यहां पर आपको simple message type कर आए, for example, मैं यहां पर type कर देता हूँ, I love you, don't mind दोस्तों, आप जो भी मर्जी type कर सकते हैं, मैं ऐसी type कर देता हूँ, और यहां पर create note करना चाहिए, तो कर ले, यहां फिर so option पे अगर आप click करते हैं, तो आपको यहां पर मिल जाता है, बहुत सारी चीजे, मैं आपको बता करेंगे self-destruct, आप चाहिए तो यहां से change कर सकते हैं, one hour, two hour, 24 hour, seven days, 30 days, जो मर्जी, लेकिन मैं यही option रहने देता हूँ, अब आप यहां पर manual password भी डाल सकते हैं, जो भी मर्जी अब डाल सकते हैं, confirm password कर सकते हैं, कि वो बंदा password डाले, तब ही जाके open हो, उसके बाद यहां आप यहां से आप simple create note कर सकते हैं, यहां पर create note करेंगे तो देखेंगे यह process हो गया, और process होने के बाद दोस्तों यह link generate हो गया, और generate होने के बाद यह link में totally चुपा हुआ है, जो आपने type किया है, अब यहां पर देखेंगे select link या email link, आपको कहा करना है, तो अबर आपको facebook करना है, या WhatsApp पर करना है, तो simple यहां से URL को copy करें और Facebook पर डाल दे, यहां इमाली है, कोई Facebook open कर लिया आपना, जैसे for example, मैं यहां पर किसको message करूँ, वैसे मैंने message to type किया, I love you, तो कभी कोई गुस्षा न कर ले, इसलिए, मैं, तो दोस्तों यहां पर एक ID मिल गया मुझे, म लिंक चला गया उनके पास, और यह लिंक जब भी ओ, ओपन करेंगी, तो क्या होगा, वहां पर उनको मिलेगा, I love you, और दोस्ते बार वो खतम जाएगा, मैं इसे open कर देता हूँ, और open करने के बाद देखाता हूँ मैं आपको, कि यहां पर क्या मिलने वाला है, यहां पर द destroyed, if you need to keep it, copy it before closing these windows, it means कहा रहा है website कि यह message जो है, destroyed हो जाएगा, अगर आपको इस message को save करना है, तो इस message को copy कर लो, window को close करने से पहले, यानि कि यह website को cut करने से पहले, तो दोस्तों, for example, मुझे नहीं करना तो मैं इसे cut कर देता हूँ, और cut करने के बाद फिर से मैं इस message को open क करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर लिख रहा है, फिर से message मिल गया, not destroyed, यानि कि वो not जो है, खतम हो गया, यानि कि one time के लिए, तो दोस्तों, खुल मिला के बात यह है, कि आप इस दोनों website का use बहुत ही बढ़िया तरीके से कर सकते हैं, तो दोस्तों, जाते-जाते मैं फिर से याद दिला दूँ कि यह तोटली चीजे मैं आपको as a education के लिए बताता हूँ, ना कि इसका गलत यूज़ करें आप, और इसका गलत यूज़ करना illegal है, जो कि crime है, और तलत बिलकुल भी ना करें, I hope आपको वीडियो यह पसंद आयोगी, और तो दोस्तों, लाइ have a nice day